Hello students, welcome to this new session of logical reasoning. तो आज के इस सेशन में हम बात करेंगे directions की, राइट? directions भी आपका logical reasoning का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। आपने काफ़ी क्वेश्चंस देखे होंगे भाई कि, कि uh, कोई पर्सन है, they started walking from a point A, फिर वो uh, इस डायरेक्शन में जाते हैं, फिर they turn left और राइट, राइट, ऐसे ऐसे करके कुछ क्वेश्चन इससे जुड़ा आपका काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपने ज़रूर एनकाउंटर किए होंगे, राइट। तो बेसिकली इस सेशन में हम देखेंगे भाई कि जो डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस होते हैं उनमें आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट क्या पता होना चाहिए और उसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ताकि जो आपके कॉन्सेप्ट है आप उसको पता रह, पता चले आपको कि भाई कॉन्सेप्ट अप्लाई कैसे होता है और आप जो अपनी नॉलेज है डायरेक्शन सेंस को यूज़ करके किसी भी क्वेश्चन का आंसर कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, right. So on that note let's start the session. तो भाई सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, सबसे बस सिंपल uh, सी चीज़ है कि आपको बस डायरेक्शन सेंस पता होना चाहिए, राइट। तो बेसिक भाई नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ कहाँ पे होता है आपको ये पता होना चाहिए, राइट। तो आप ये बस याद कर लो, अगर आपको ऑलरेडी पता है तो it is well and good, अगर आपको नहीं पता है तो बस ये एक चीज़ याद कर लो कि भाई this is north, this is south, this is east and this is west, right. बस इतनी सी चीज़ आप अगर आपको पता हो तो फिर आप यहाँ पे कोई डिफिकल्टी आपके लिए नहीं होने वाली है डायरेक्शन के क्वेश्चंस में, right. North east west south, तो नॉर्थ के अपोजिट में साउथ होता है, ईस्ट के अपोजिट में वेस्ट होता है। अब यहाँ पे आ, कई बार आ, गलती कहाँ पे कर देते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे भाई यहाँ पे नॉर्थ लिख दिया, यहाँ पे तो साउथ लिख दिया, लेकिन यहाँ पे वेस्ट लिख दिया, यहाँ पे ईस्ट लिख दिया। तो बस ये गलती आपको नहीं करनी है, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, है ना। और अगर आपको कंफ्यूजन हो ना थोड़ा सा, आप इंडिया का मैप जो है ना उसको इमेजिन कर लिया करो। इंडिया का मैप अगर आप देखोगे भाई तो नॉर्थ इंडियन स्टेट्स में आपका जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश ये सब आ जाते हैं, राइट। ईस्ट में जब हम जाते हैं तो West Bengal and all the north eastern states, है ना, असम, अरुणाचल, मणिपुर, मेघालय। साउथ में आप देखो भाई कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, राइट, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। एंड uh, जब आप वेस्ट देखो तो आपका महाराष्ट्र, गुजरात, दी स्टेट्स, राइट। तो आप ऐसे बस इंडिया का मैप याद कर लो, आपको थोड़ा सा फिर uh, ये बना लेना है, ठीक है। हर क्वेश्चन में भाई सबसे पहले आपको काम ये करना है कि ये एक छोटा सा बना लो, ठीक है, छोटा सा एक प्लस साइन डालो, यहाँ पे नॉर्थ लिखो, यहाँ पे साउथ लिखो, यहाँ पे वेस्ट लिखो और यहाँ पे ईस्ट लिख दो। बस हर क्वेश्चन में तो आप ये कर लो। इसके बाद जो आपके आंसर्स हैं वो उसमें काफ़ी ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा आपका आंसर राइटिंग प्रोसेस, राइट। तो भाई नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, बस इतनी सी चीज़ है। इसके अलावा भाई जब इसमें थोड़ा सा आप जाते हो तो फिर एक डायरेक्शन ये भी हो जाता है, एक डायरेक्शन आपका ये भी हो जाता है, राइट, ये भी एक डायरेक्शन हो जाता है और ये भी एक डायरेक्शन हो जाता है। भाई हम देख लेते हैं ये कौन सा डायरेक्शन है। देखो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में जो डायरेक्शन है उसको हम कहते हैं नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में north east, right. Similarly north और वेस्ट के बीच में नॉर्थ वेस्ट, जो आपका ये बीच वाला डायरेक्शन है this is north west, है ना। सिमिलरली साउथ और वेस्ट के बीच में you have south west, right, और यहाँ पे साउथ और ईस्ट के बीच में आपके पास है भाई साउथ ईस्ट, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको बस ये आठ directions याद करने हैं, ठीक है। नॉर्थ क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट क्या होता है, राइट, ईस्ट कहाँ पे होता है, साउथ कहाँ पे होता है, उनके बीच में साउथ ईस्ट होता है, राइट, एंड then waste, और फिर साउथ और वेस्ट के बीच में साउथ वेस्ट, एंड नॉर्थ और वेस्ट के बीच में नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। बस इतने आपको एट कार्डिनल directions कहते हैं हम इनको। एट directions अगर आप याद कर लो तो फिर आपके जो directions के क्वेश्चंस हैं उसमें काफी आसानी हो जाएगी आपको, राइट। बस कॉन्सेप्ट इसमें इतना सही है, this is all the concept that you need to solve directions के questions, right. And all the shadows, और आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पढ़ना चाहिए शैडोज वगैरह का, बट वो हम इस सेशन में कवर uh, करेंगे। Will look look into that in some other session, right. अभी के लिए बस आपको एट directions और इसके बेसिस पे हम क्वेश्चंस देखेंगे भाई कि इसके बेसिस पे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। So the first question that we have is y is in the east of x which is in the north of z. If P is in the south of z then in which direction of y is P. ठीक है, तो आपके पास काफी वेरिएबल्स हैं यहाँ पे। आपके पास एक वेरिएबल है y, एक वेरिएबल है x, एक वेरिएबल है z, एक वेरिएबल है p और एक वेरिएबल है y। ठीक है, हम हमको दिया हुआ है कि जो y है it is in the east of x which is in the north of z। ठीक है, if P is in the south of z then in which direction of y is P। ठीक है, तो देखो अगर हम भाई z को मिडिल में रखें, अब z को क्यों मिडिल में रख रहे हैं, क्योंकि देखो P की जो पोजीशन है वो भी हमको z के हिसाब से P की पोजीशन पता है और y और x की भी पोजीशन हमको z के हिसाब से पता है, राइट। तो अगर हमने भाई एक बार हम रफ वर्क में क्या करना है, हमको एक प्लस बना लो ऐसे, राइट। directions का हम एक बार नॉर्थ ये है, साउथ ये है, ईस्ट ये है, वेस्ट ये, ठीक है। ये हमने रफ, रफ, रफ वर्क में बना लिया। अब क्या करना है हमको, अब भाई अगर हम z को यहाँ पे रखें तो देखो y is in the east of x which is in the north of z, ठीक है। तो जो x है वो नॉर्थ ऑफ z है, तो भाई x के नॉर्थ में क्या है, सॉरी z के नॉर्थ में क्या है, x है, राइट। अब y is in the east of x, ठीक है, y जो है वो ईस्ट ऑफ x, x के ईस्ट में है। नाउ ईस्ट कहाँ पे है, यहाँ पे, तो भाई आपका y यहाँ पे है, ठीक है। तो भाई ये हो गया x, ये हो गया y और ये हो गया z, right. अब if P is in the south of z, है ना, P जो है वो साउथ ऑफ z है, ठीक है, अब P, right. तो भाई नॉर्थ में x आ गया, साउथ में P आ गया। Then in which direction of y is P, ठीक है, y से, y से अगर आप देखो तो P कौन से डायरेक्शन में है, ठीक है भाई, ये डायरेक्शन कौन सा है आपको ये बताना है, राइट। तो बताओ ऑप्शन है भाई north, south, east, none of these, right. अब देखो भाई ये आपका नॉर्थ है, है ना, ये आपका साउथ है, राइट, ये आपका सेंटर पॉइंट था, ठीक है। अब y से रिस्पेक्ट में अगर आप देखोगे P, तो ये स्लैंट लाइन दिख रही है ना, ये स्लैंट लाइन, अब हमने देखा था भाई कि ये स्लैंट लाइन क्या होती है, साउथ वेस्ट होती है, राइट। यहाँ पे देखो, यहाँ से अगर आप देखोगे तो साउथ में भी है वाई के नीचे है यानी कि साउथ में है, और वाई से लेफ्ट है यानी कि वेस्ट में है, है ना। तो भाई साउथ वेस्ट डायरेक्शन हुआ ये, कौन सा डायरेक्शन हुआ ये? साउथ वेस्ट। तो आपका आंसर हो गया भाई नन ऑफ these, है ना। इसका आंसर हो गया none of these because Y से जब आप देखोगे तो जो पी है, P is in the south west, और ऑप्शंस आपके क्या है, नॉर्थ, साउथ और ईस्ट। तो इसका आंसर हो गया साउथ वेस्ट, ठीक है। अगेन यहाँ पे समझना बहुत जरूरी है, अगर ये चीज़ आप समझ जाते हो तो काफी क्वेश्चंस में आपके लिए आसानी हो जाएगी। भाई वाई के नीचे है यानी साउथ वाला पार्ट आ गया, और वाई के नीचे और लेफ्ट में भी है, है ना। वाई से नीचे तो है ही लेकिन एग्जैक्टली नीचे नहीं है, लेफ्ट तरफ है, नीचे और लेफ्ट की तरफ है, तो that is why this slant line, इसका मतलब हो गया साउथ वेस्ट। अगर आपकी कोई ऐसी लाइन बन जाती है, इसका मतलब क्या होता कि नीचे भी है और राइट साइड है, यानी कि ये हो जाता भाई साउथ ईस्ट, है ना। अगर ऐसी लाइन बन जाए कि भाई यहाँ से ऊपर है लेकिन इस डायरेक्शन में है, तो भाई ये आपका बन जाएगा नॉर्थ ईस्ट। सिमिलरली आपका अगर ये लाइन हो जाए तो ये बन जाएगा नॉर्थ वेस्ट, राइट। तो यहाँ पे जो केस है आपका, यहाँ पे है भाई साउथ वेस्ट का, ठीक है। Similarly we move forward, uh, move forward to the next question. If south east becomes north, north east becomes west and so on, what will west become, right. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो आपके directions हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो इस क्वेश्चन, अ, ऐसे काफी सारे क्वेश्चंस आते हैं, उनमें आपका अप्रोच ये होना चाहिए भाई कि सबसे पहले जो आपको, अ, directions पता है वो आप मार्क कर लो, है ना। देखो हमको क्या पता है, हमको जो हमने देखा हुआ है कॉन्सेप्ट में, बस वो चीज़ हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि भाई ये हमारा नॉर्थ है, ये हमारा साउथ है, ये हमारा वेस्ट है और ये हमारा ईस्ट है, राइट। एंड यहाँ पे आपका आता है नॉर्थ ईस्ट, है ना, और यहाँ पे आपका आ जाता है साउथ वेस्ट, राइट। यहाँ पे आपका आ जाएगा नॉर्थ वेस्ट और यहाँ पे आपका आ जाएगा साउथ ईस्ट, है ना। अभी आठ directions हमको पता है। अब क्या हो रहा है, ये ओरिजिनल है, ठीक है, this is your original. अब यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, इस क्वेश्चन में कुछ चीजें शिफ्ट हो रही हैं, ठीक है। तो सबसे पहले भाई हम एक ऐसा बना लेते हैं, मार्क नहीं करेंगे क्योंकि चीजें शिफ्ट हो रही हैं, ठीक है, ठीक है। अब देखो if south east becomes north, देखो साउथ ईस्ट कहाँ पे है आपका, यहाँ पे है, इसकी जगह पे आपने नॉर्थ लिख दिया, ठीक है, इसकी जगह पे आपने नॉर्थ लिख दिया, right. And north east becomes west, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो भाई ये अगर आपका वेस्ट बन गया एंड सो ऑन, मतलब ऐसे करके आपने सारे चेंजेस कर दिए, तो what will west become, ठीक है, वेस्ट क्या है, ये है। तो अब देखो भाई ये नॉर्थ हो गया, ये वेस्ट हो गया। अब हमको क्या पता है नॉर्थ के अपोजिट क्या होता है, नॉर्थ के अपोजिट होता है साउथ, राइट, वेस्ट के अपोजिट क्या होता है, ईस्ट। देखो अब हमको सारे directions मिल जाएंगे कि भाई ये नॉर्थ हो गया है, ये वेस्ट हो गया है, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया है। अब नॉर्थ और ईस्ट के बीच में क्या है, नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या है, नॉर्थ वेस्ट, है ना। साउथ और वेस्ट के बीच में क्या है, साउथ वेस्ट, राइट। और साउथ और ईस्ट के बीच में क्या है, साउथ ईस्ट। अब देखो हमको what will west become, west पहले ये था, ये क्या बन चुका है, ये बन चुका है आपका south east, right. West has become south east, so option B is the right answer, ठीक है। I hope you have understood कि भाई ये ओरिजिनल से हमने ये जो आपका न्यू है वो डिराइव किया।
है ना। तो आप ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसमें आपको करना क्या है, इसमें आप ओरिजिनल एक बार अपनी ड्राइंग बना लो, उसके बाद देखो कि साउथ ईस्ट क्या बन चुका है, नॉर्थ। तो भाई साउथ ईस्ट की जगह पे जहाँ पे पहले साउथ ईस्ट हुआ करता था वहाँ पे हमने नॉर्थ लिख दिया, राइट। और फिर north east has become west. अब जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट पहले होता था यहाँ पे हमने वेस्ट लिख दिया। अब देखो दो चीज़ें हमको मिल गई, फिर हम सारी चीज़ें डिराइव कर सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि नॉर्थ के अपोजिट होगा साउथ, वेस्ट के अपोजिट होगा ईस्ट, राइट। इसके बाद तो आप बाकी चा-, चारों चीज़ें भाई कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच में नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में नॉर्थ वेस्ट, अ, साउथ और वेस्ट के बीच में south west and south and east के बीच में साउथ ईस्ट। ये चीज़ें आप लिख दोगे। फिर आप देखोगे क्वेश्चन क्या है, व्हाट विल वेस्ट बिकम। तो जहाँ पे पहले वेस्ट था वहाँ पे अब क्या है, तो भाई जहाँ पे पहले वेस्ट था वहाँ पे अब साउथ ईस्ट है। So option B south east becomes the right answer, है ना। Next question, a man walks 5 kilometre towards south and then turns to the right. After walking 3 kilometer, he turns to the left and walks 5 kilometers. Now in which direction is he from the starting place? ठीक है, सो ये बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, है ना, बहुत जनरल क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चंस आपको काफी देखने को मिल जाते हैं। तो आप भाई a man walks 5 kilometre towards south, ठीक है, अब मैन की पोजीशन अगर पहले आपकी यहाँ पे थी, ठीक है, ही वॉक्ड 5 किलोमीटर टुवर्ड्स साउथ, तो भाई 5 किलोमीटर टुवर्ड्स साउथ, है ना। आप यहाँ पे भी रफ वर्क में थोड़ा सा अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन होती है ना, तो इसमें आपका एक सेकंड लगना है नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट लिखने में, ठीक है, ये लिख लो। इसके बाद जो आपको डायग्राम बनाओगे वो 100% एक्यूरेट रहेगा। अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन directions में तो हमेशा ये कर लो, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, राइट। सो भाई यहाँ पे आपने साउथ में 5 किलोमीटर्स वॉक कर लिया, ठीक है, and then turns to the right. अब देखो साउथ वॉक कर रहा था यानी कि यहाँ पे वॉक कर रहा था, है ना, साउथ यानी कि इधर वॉक कर रहा था। अब इसका राइट क्या होगा, ठीक है, अब राइट अगर वो ऊपर वॉक कर रहा होता कोई तो भाई ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है, right, this is your right and this is your left. But नीचे वॉक कर रहे हो तो जो आपका डायरेक्शन है वो अपोजिट हो जाएंगे, राइट, ये आपका लेफ्ट बन जाएगा और ये आपका राइट बन जाएगा, ठीक है। सो आपको भाई यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ही टर्न्स टू his right, ठीक है, so he turns to the right after walking 3 kilometre he turn to the left, ठीक है, तो वो राइट जाता है भाई 3 किलोमीटर्स, ठीक है, 3 किलोमीटर्स राइट जा रहा है। अब राइट जाने के बाद he turns to the left and walks 5 kilometre, ठीक है, अब लेफ्ट टर्न करता है, लेफ्ट कहाँ पे आएगा उसका, यहाँ पे आ जाएगा लेफ्ट, राइट। सो लेफ्ट यहाँ पे आ गया और यहाँ पे कितना हो गया, 5 kilometres again, right. So this is your 5 kilometres. Now in which direction is he from the starting place. देखो अब ये, अब ये यहाँ पे है, ठीक है, इस पोजीशन पे है ये, 5 किलोमीटर्स आने के बाद इस पोजीशन पे है। स्टार्टिंग प्लेस क्या था, ये, ये आपका स्टार्टिंग प्लेस है, राइट। सो स्टार्टिंग प्लेस से अगर आप देखो ये, ये पोजीशन, तो ये कहाँ पे है, है ना, तो सबसे पहले भाई ये नीचे है और ये वेस्ट में भी है, है ना, एग्जैक्टली नीचे नहीं है, ये वेस्ट की तरफ नीचे है, तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन हो जाता है वो, राइट, ये वाला direction and this is south west. देखो यहां से अगर आप देखोगे तो कौन सा डायरेक्शन बन रहा है, this is basically south west, है ना, तो option D south west is the right answer.
ठीक है, यहाँ पे देखो कोई भी कंफ्यूजन नहीं, आपने स्टार्टिंग पॉइंट लिया, वहाँ से जो मैन है ही वॉक्ड फाइव किलोमीटर्स इधर। फिर आपको यहाँ पे पता होना चाहिए भाई राइट कौन सा होता है, लेफ्ट कौन सा होता है, ठीक है। This is right, this is left, क्योंकि वो ऑपोजिट है, मतलब साउथ की तरफ जा रहा है। तो भाई वो यहाँ चला three kilometres and then he turn to left. अब लेफ्ट कौन सा हो जाएगा, लेफ्ट आपका ये हो जाएगा। फिर वो यहाँ पे आके रुक गया। तो भाई ये जो डायरेक्शन है कौन सा डायरेक्शन है ये, basically this is, we know that this is south west, है ना। अगर आप यहाँ से स्टार्ट करते हो, अगर आप भाई यहाँ से स्टार्ट करो तो फिर ये नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा, राइट। बट आप यहाँ से स्टार्ट, यहाँ खड़े होकर देखोगे ये डायरेक्शन क्या है, तो हो जाएगा साउथ वेस्ट, ऑप्शन डी, ठीक है। Next, Rasik walked twenty metre towards north, then he turned right and walks 30 meters, then he turns right and walks 35 meter, then he turns left and walks, uh, 15 meter, finally he turns left, ठीक है। तो similar to the previous question है ना, यहाँ पे भी हम एक बार रफ में अपना north, south, east and west बना लिया, ठीक है। अब Rasik walk 20 metres towards the north, ठीक है, यहाँ से अगर हम शुरू करें तो भाई 20 मीटर्स गया वो यहाँ से, ठीक है, 20 metres, let's say this is 20। Then he turn right, अब राइट कौन सा हो जाएगा, राइट ये हो जाएगा, है ना, because ये ऊपर जा रहा है तो राइट ये हो गया, अगर नीचे आता तो राइट आपका ये हो जाता, right. So now he turns right 20, he turns right and walks 30, ठीक है। तो 20 के बाद भाई ये 30 वॉक किया, यहाँ तक वॉक किया let's say. Then he turns right, अब राइट फिर से आया एंड वॉक्स 35, ठीक है, 35। अब 35 यानी यहाँ तक आ गया, देखो यहाँ तक तो 20 हो गया आपका, 20 से भी ज़्यादा यानी कि 35, let's say somewhere till here. Then he turns left, देखो अब वो यहाँ पे देख रहा है, अब लेफ्ट कौन सा हो जाएगा उसका, लेफ्ट उसका ये हो जाएगा, right, this is his left. तो <clears throat> then he turns left and walks 15 metres, तो लेफ्ट में वो 15 मीटर्स गया, ठीक है, ये आपका 45 हो गया, ये 15 हो गया। फाइनली ही टर्न्स लेफ्ट, अब यहाँ से भी वो लेफ्ट गया, ठीक है, यहाँ से भाई लेफ्ट कौन सा हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा, एंड वॉक्स 15 मीटर्स, तो यहाँ तक वॉक किया वो 15 metres. In which direction and how many metres is he from the starting position, ठीक है, देखो स्टार्टिंग पोजीशन क्या थी, ये थी, अभी वो कहाँ पे है, यहाँ पे है, है ना। अब देखो ये 20 है यानी कि आपका ये भी 20 होगा यहाँ तक और ये 15 होगा, तो भाई ये 15 और ये 15 एग्जैक्टली मैच कर रहे हैं, राइट। तो भाई ये स्ट्रेट लाइन बन रही है आपकी, ये देखो स्ट्रेट लाइन बन रही है, कितनी दूर है ये, तो ये इतना आपका 30 है और इतना आपका 15 है, तो 30 प्लस 15 है ना, 30 प्लस 15 is 45, 30 plus 15 is 45। अब अगर आप यहाँ से स्टार्ट करो तो ये कौन सा डायरेक्शन है, ये ईस्ट है, राइट। अब यहाँ देखो, यहाँ से अगर आपने स्टार्ट किया तो आपके इस तरफ इज ईस्ट, बेसिकली ये आपका ईस्ट डायरेक्शन है, है ना, ये आपका नॉर्थ डायरेक्शन था। तो अभी जो करंट पोजीशन है वो कहाँ है, 45 मीटर्स वॉक किया रसिक ने and towards the east, right. So 45 metres east is the right answer, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन, आपको डिस्टेंसेस का थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पे कि अगर आपने यहाँ पे 20 किया है तो ये 45 जो है ये ब्रेक होगा 20 और 15 में, ठीक है। कहने का मतलब ये कि अगर आपने यहाँ पे 20 इतना बड़ा किया है तो 45 अगर आ गया तो आप इतना छोटा नहीं कर सकते, 45 को आपको 20 से बड़ा ही रखना पड़ेगा, राइट। तो 20 और 15, तो अगर यहाँ पे आप डिस्टेंसेस को आराम से थोड़ा सा अप्रॉक्सीमेशन कैलकुलेशन करके चलोगे तो आपका यहाँ पे काफ़ी आसानी से आंसर निकल के आ जाएगा, राइट। Because देखो ये थर्टी है तो ये भी थर्टी होगा because ये रेक्टेंगल फॉर्म हो रहा है, राइट। और ये आपका फिफ्टीन है तो यहाँ पे ये भी फिफ्टीन होगा, तो ये थर्टी ये फिफ्टीन यानी कि फोर्टी फाइव हो गया total distance, and the direction is in east, right. Next question, starting from the point X, Jayant walked fifteen metre towards west, right. He uh, <clears throat> turned left and walked 20 meters. He then turned left and walked 15 meters. After this, he uh, turned to his right and walked 12 meter. How far and in which directions uh, is and which direction is now Jayant from X? ठीक है, अब स्टार्टिंग किया जयंत ने पॉइंट X से, ठीक है, let's say this is the point X. Jayant walked 15 meters towards west, ठीक है, 15 meters यानी इस तरफ टुवर्ड्स वेस्ट, ये आपका 15 हो गया, राइट। यहाँ पे एक बार फिर से आप रफ में बना लो भाई, north, south, east and west, ठीक है। तो वेस्ट में यानी कि इस तरफ 15 metres he walk, then he turn left and walk 20 metres. तो भाई यहाँ से लेफ्ट यानी कि यहाँ पे 20 मीटर्स है ना, लेफ्ट यानी कि ये ये डायरेक्शन लेफ्ट होता है, ऑपोजिट is right, ठीक है, because he was walking इस डायरेक्शन में। तो भाई यहाँ पे उसने टर्न किया और 20 मीटर्स वॉक किया, ठीक है। इसके बाद then he turn left, फिर से लेफ्ट गया वो एंड वॉक 15 मीटर्स। तो भाई 15 जितना ऊपर यहाँ पे आया था उतना ही 15 ये वापस यहाँ पे चला गया, ठीक है। After this he turn to his right, अब राइट पे गया वो, राइट यानी कि इस तरफ, and walk 12 metres. So right गया वो और वॉक किया 12 मीटर्स, ठीक है। ये आपका 15 है, ये आपका 12 metres he walked. How far and in which direction is now Jayant from X, ठीक है। अब एक्स यहाँ पे है, राइट, एक्स यहाँ पे है और आप कह सकते हो कि अभी वो जयंत कहाँ पे है, जयंत यहाँ पे है। तो भाई कौन सा डायरेक्शन है ये? अगर आपका एक्स यहाँ पे था तो डायरेक्शन क्या है, एक्स के नीचे है, एग्जैक्ट नीचे है, right. So this is south, है ना, ये आपका साउथ डायरेक्शन हो गया। तो भाई डायरेक्शन आपका साउथ हो गया, तो नॉर्थ वाले ऑप्शंस आप रूल आउट कर दोगे, है ना, नॉर्थ वाले ऑप्शंस को आप एलिमिनेट कर दोगे। अब साउथ में आप डिस्टेंस कितना हो, देखो यहाँ तक तो ट्वेल्व हुआ, आपको ये डिस्टेंस पता करना है, राइट। अब ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस जितना ये है उतना ये डिस्टेंस है, है ना, because ये आप देख सकते हो यहाँ पे रेक्टेंगल फॉर्म हो रहा है, तो ये ट्वेंटी है तो आपका ये भी ट्वेंटी हो गया, right. So twenty plus twelve है ना, twenty plus twelve is thirty two, twenty plus twelve is thirty two और साउथ तो thirty two metres south, right. यहाँ पे आ, दोनों ऑप्शन एक सेकेंड सेम थे, so this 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 has to be forty two, ठीक है। <clears throat> तो आपका थर्टी टू मीटर साउथ ये आपका सही आंसर हो गया, ठीक है। So starting from the point X, सबसे पहले भाई वेस्ट की तरफ गया, वेस्ट से फिर लेफ्ट लिया, फिर दूसरा लेफ्ट लिया, फिर राइट ले लिया ट्वेल्व मीटर्स का। तो भाई एक्स के एग्जैक्टली नीचे पहुंचा वो, है ना। और एग्जैक्टली नीचे कैसे पहुंचा हम कैसे कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखो डिस्टेंस फिफ्टीन था और यहाँ पे भी उसने फिफ्टीन वॉक किया, यानी कि एग्जैक्ट वो इसी पॉइंट पे एग्जैक्ट इसके नीचे ही पहुंचा वो, ठीक है। तो आपको ये डिस्टेंस भी ध्यान रखना है। अगर यहाँ पे भाई डिस्टेंस ट्वेंटी हो जाता तो वो थोड़ा सा आगे आ जाता, राइट, और यहाँ से अगर वॉक करता वो तो अब डायरेक्शन बदल जाती, वो एग्जैक्ट नीचे नहीं है तो वो थोड़ा सा टुवर्ड्स ईस्ट है ना, साउथ ईस्ट डायरेक्शन हो जाता वो। लेकिन because this is fifteen only तो वो एग्जैक्टली नीचे है, तो एग्जैक्टली हम साउथ डायरेक्शन कह सकते हैं इसको, ठीक है। Next question, A boy rode his bicycle northward, then turned left and rode 1 kilometer and again turned left and rode 2 kilometers. He found himself 1 kilometer west of his starting point. How far did he uh, ride northward initially? ठीक है, सो नॉर्थवर्ड्स, ठीक है, मान लो ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ही the boy rode his bicycle north, अब कितना राइड किया हमको नहीं पता है, तो लेटेस्ट से भाई इतना इतना राइड किया, ठीक है, डिस्टेंस नहीं पता है हमको, तो लेट से यहाँ तक। Then he turn left and rode one kilometre, ठीक है, लेफ्ट कहाँ हो गया, लेफ्ट यहाँ पे हो गया आपका, राइट, नॉर्थ यहाँ पे एक बार फिर से देख लो, ये आपका नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, ठीक है। तो नॉर्थ से लेफ्ट लिया उसने एंड वन किलोमीटर्स किया, ठीक है, वन किलोमीटर्स तक गया वो, एंड अगेन टर्न लेफ्ट, फिर से लेफ्ट लिया और टू किलोमीटर्स गया, ठीक है, टू किलोमीटर्स गया, लेट्स से इतना आपका टू किलोमीटर्स हो गया, right. He found himself one kilometre west of his starting point, ठीक है, यहाँ पे उसका स्टार्टिंग पॉइंट था वो वन किलोमीटर वेस्ट है, यानी कि जो टू किलोमीटर्स है वो एग्जैक्ट सेम डिस्टेंस है उसका यहाँ से यहाँ तक का, राइट। तो one kilometre west of his starting point, भाई स्टार्टिंग पॉइंट जहाँ था उसके वन किलोमीटर वेस्ट, ठीक है, वन किलोमीटर वेस्ट उसने पाया, एग्जैक्ट वेस्ट, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट नहीं, साउथ वेस्ट नहीं, exact west. So that means भाई एग्जैक्ट वेस्ट आपका तभी हो सकता है जब ये डिस्टेंस जो टू किलोमीटर है ये सेम हो इस टू किलोमीटर से, राइट। तो भाई डिस्टेंस यहाँ पे सेम है, आपको ये पता चल गया, राइट। तो भाई अगर इतना इसने टू टू किलोमीटर नीचे आके ये वेस्ट पहुंचा है तो जो इनिशियल वो नॉर्थ गया होगा वो टू किलोमीटर से गया होगा, राइट। तो आपका यहाँ पे सही आंसर हो गया ऑप्शन बी, ठीक है। थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है बट वेरी मच डुएबल है ना, very easy and very much doable. थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ेगा कि भाई चलो अगर हम मान लेते कि उसने इतना वॉक किया, फिर वो वन किलोमीटर लेफ्ट गया, फिर वो टू किलोमीटर, मान लेते हैं भाई टू किलोमीटर ज़्यादा है, ठीक है, बट देखो अब जो डायरेक्शन है स्टार्टिंग पॉइंट से वो डायरेक्शन क्या हो गया, साउथ वेस्ट हो गया, है ना, साउथ वेस्ट हो गया, लेकिन हमको क्या दिया वेस्ट, वेस्ट यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट से एग्जैक्टली वेस्ट, एग्जैक्टली स्ट्रेट, है ना। तो ये आपका फिर सेम, जब ये सेम डिस्टेंस होंगे ये और ये, उसी केस में पॉसिबल है। तो भाई अगर ये आपका टू किलोमीटर्स है तो ये भी आपका टू किलोमीटर्स हो जाएगा, ठीक है। तो option B two kilometres is the right answer, ठीक है। Next question, K is forty metres south west of L and M is forty metres south east of L, then M is in which direction of K, right? We have seen questions like these, है ना भाई। K is 40 uh, meters south west of L and 40 meter south east of L, ठीक है भाई। अगर आप मान लो L यहाँ पे है, ठीक है, अब देखो नॉर्थ क्या होगा, नॉर्थ ये होगा, साउथ ये होगा, आप ऐसे लिख लो, नॉर्थ ये है, है ना, ये आपका साउथ है, L के रिस्पेक्ट में साउथ ये है, है ना। L के लिए भाई ईस्ट क्या है, ये है, और L के लिए वेस्ट क्या है, ये है, ठीक है। अब देखो K is 40 metre south west of L, तो भाई L का साउथ वेस्ट क्या है, साउथ और वेस्ट ये है ना आपका, तो ये है 40 मीटर्स, राइट, 40 मीटर्स ये किया गया। एल का साउथ वेस्ट के है 40 मीटर्स, ठीक है, तो ये आपको दिया हुआ है। Now M is 40 metre south east of L. अब साउथ ईस्ट कहाँ पे? साउथ ईस्ट यहाँ पे है, एल के साउथ ईस्ट में 40 metres you have M, right. 40 metres है, ये भी 40 मीटर्स ही है, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि then M is in which direction of K, ठीक है, M is in which direction of K. तो भाई अगर आप के से देखो तो एम कौन सी डायरेक्शन में है, तो भाई के से जो एम है वो देखो आप स्ट्रेट यहाँ पे है ना, है ना, this is which direction is this, this is basically east, है ना, के की तरफ से वो ईस्ट डायरेक्शन में है। तो आप, आपका आंसर क्या हो गया यहाँ पे, ईस्ट हो गया, राइट। अगर आपसे देखो यहाँ पे डिस्टेंस पूछा होता तो वो भी आप कैलकुलेट कर सकते थे यहाँ पे, बिकॉज ये आपका 40 मीटर्स है, ये आपका 40 मीटर्स है, राइट। तो आप ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज यूज करके आप ये डिस्टेंस भी निकाल सकते हो, but that is not needed to us right now, है ना। हमसे क्या पूछा, हमसे बस डायरेक्शन पूछा गया है, तो भाई डायरेक्शन क्या हो गया यहाँ पे, डायरेक्शन हो गया ईस्ट, ठीक है। तो हमेशा ऐसे तरह के क्वेश्चन में आपको क्या करना है कि जिसके रिस्पेक्ट में directions की बात हो रही हो ना, जिससे आप देख रहे हो कि भाई के एल से साउथ वेस्ट में है, एम भी एल से साउथ ईस्ट में, तो आपको एल को मिडिल में लेना है, ठीक है। जो भी आपका अल्फाबेट है, जो भी चीज़ जो बार बार आ रही है उसको आपको मिडिल में ले लेना है और उसके हिसाब से आपको directions आपके बनाने हैं। उसके ऊपर जो हुआ वो नॉर्थ हुआ, उसके ऊपर जो हुआ, उसके नीचे जो हुआ साउथ हुआ, और उसके आप कह सकते हो राइट में ईस्ट और लेफ्ट में वेस्ट, ठीक है। तो उसके बाद हमने भाई के बना लिया साउथ वेस्ट में और एम बना लिया साउथ ईस्ट में। अब के और के से लेके एम में क्या डायरेक्शन है, वो है ईस्ट का, राइट। तो this was about this question, right. So that's all in this session students. यहाँ पे देखो सबसे पहले बस आपको एक चीज़ समझ लेनी है कि नॉर्थ ये होता है, साउथ ये होता है, ईस्ट ये होता है, वेस्ट ये होता है, राइट। एंड देन ये आपका नॉर्थ ईस्ट हो गया, ये आपका साउथ ईस्ट हो गया, ये आपका साउथ वेस्ट हो गया और ये आपका यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट हो गया, ठीक है। बस इतनी सी चीज़ आपको आ, याद कर लेनी है, या आप कह सकते हो कि बहुत सिंपल सा है, याद भी नहीं करनी तो हर क्वेश्चन में आप साइड में अपना खुद का रफ वर्क बना सकते हो। Three four seconds it takes, it takes hardly, right. तो बस ये बना लोगे, इसके बाद आपके क्वेश्चंस बहुत इजीली हो जाएंगे, right. So that's all in this session. I hope this session was helpful. Thank you.